तो बच्चों, अभी हम पारिस्थितिक तंत्र के अंतर्गत पारिस्थितिकीय पिरामिड की बात करते हैं। पिरामिड का नाम तो आपने सुना ही होगा। ये कहाँ पाए जाते हैं, याद करिए, अफ्रीका में। इजिप्ट के पिरामिड आपने नाम सुना होगा, मिस्र के पिरामिड आपने नाम सुना होगा। तो आप याद करिए कि उनका आकार कैसे होता है। आकार आपको याद आ गया होगा, तिकोना शेप में वो दिखाई देता है। तो अब हम इसको प्रकृति में देखते हैं कि ये ऐसे ही पिरामिड जो हैं हमारी प्रकृति में भी पाए जाते हैं और पाए जाते हैं, इसलिए ही हम यहाँ पर पारिस्थितिकी पिरामिड की बात कर रहे हैं। तो पारिस्थितिकी पिरामिड क्या है? अभी तक हमने कई सारे इकोसिस्टम की बात की, हमने लैंड इकोसिस्टम पढ़ा, ग्रा, ग्रासलैंड इकोसिस्टम पढ़ा, पॉन्ड इकोसिस्टम पढ़ा, फॉरेस्ट का इकोसिस्टम पढ़ा। इसके अलावा और भी इकोसिस्टम बन सकते हैं। एक वृक्ष भी इकोसिस्टम होता है, आपका शरीर भी एक पारिस्थितिक तंत्र है जहाँ पर बहुत सारे जीवाणु जो हैं वो आश्रित रहते हैं। और किस तरीके से हमने जैसे एक पारिस्थितिक तंत्र की बात कर रहे हैं कि उसमें अजैविक घटक होंगे, जैविक घटक होंगे और कैसे उन दोनों का आपस में तालमेल होगा, समन्वय होगा, जिसके कारण ही वहाँ एक इकोसिस्टम जो है वो निर्मित हो सकता है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि कैसे वो जैविक घटक जो है आपस में एक दूसरे से इंटरलैक या कहना चाहिए एक दूसरे से संबंध बनाते हुए कैसे ये जुड़े रहते हैं, तो एक आकृति बनाते हैं और वो आकृति ही पिरामिड की तरह ही दिखाई देती है। तो यदि हम जैसे देखें कि ये जो है किसी पारिस्थितिक तंत्र के विभिन्न पोषक स्तरों को, हमने पोषक स्तर की बात की है कि T one, T two, T three, T four, T five की बात की है, ये ट्रॉफिक लेवल्स हैं। और आपको याद होगा हमने उत्पादकों को कहा था कि ये ट्रॉफिक लेवल वन है, फिर उनको खाने वाले जो शाकाहारी जीव हैं वो ट्रॉफिक लेवल टू है, फिर थ्री है, फोर है, फाइव है। तो यदि हम इन लेवल की बात करते हैं तो उन लेवल को यदि हम उनकी संख्या, उनके जीव भार यानी उनका वेट के अकॉर्डिंग और या फिर ऊर्जा के हिसाब से यदि उसकी मात्राओं को हम अनुपात को, उसके मात्राओं के अनुपात को यदि चित्र के द्वारा यदि रिप्रेजेंट करें तो एक कोनिकल स्ट्रक्चर बनता है, एक कोन के समान संरचना बनती है। इसी को ही पारिस्थितिकीय पिरामिड कहते हैं या शंकु कहते हैं। आप यहाँ एक एग्जाम्पल में देख लीजिए, जैसे हमने अभी ये देख रहे हैं कि यहाँ पर सबसे नीचे पर जो है घास है, ये घास का मैदान का पारिस्थितिक तंत्र है जिसमें सबसे नीचे आप देख रहे हो घास की संख्या क्या होगी, सबसे ज़्यादा होगी। उसके ऊपर आप देख रहे हो कि घास पर निर्भर रहने वाले जो शाकाहारी जीव हैं यानी खरगोश, चूहा, घोड़ा, गधा, भेड़, ये जो है इनकी संख्या घास से कम होगी।
और और ऊपर जाते हैं, यानी जो द्वितीय उपभोक्ता है उनकी संख्या और कम होगी। अगर और ऊपर हम जाते हैं तो उनकी संख्या और कम होगी। तो आप देख रहे हो नीचे जो आधार है वो चौड़ा है, लेकिन जैसे जैसे हम ऊपर बढ़ रहे हैं तो उनकी संख्या कम होते जा रही है, तिकोने आकार का होते जा रहा है। तो आप देख रहे हो जो रचना बन रही है वो कोन के आकार, शंकु के आकार की बन रही है, इसलिए इसे पारिस्थितिकीय पिरामिड कहते हैं। तो सबसे पहले एल्टन ने बताया था ये पारिस्थितिकी पिरामिड बनता है और ये तीन प्रकार का होता है। कौन-कौन सा होता है? तो पहला जीव संख्या का पिरामिड, यानी संख्या के आधार पर यदि हम पिरामिड बना रहे हैं तो वो जीव संख्या का पिरामिड होगा, और यदि हम उनके भार के अनुसार बना रहे हैं तो वो होगा जीव संख्या का, जीव भार का पिरामिड। और यदि हम उनकी एनर्जी के हिसाब से बना रहे हैं, यानी एनर्जी जो है वो कैसे प्राथमिक मतलब उत्पादक से लेकर उपभोक्ता अपघटक तक वो एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है, तो वो जब हम एक पिरामिड बना रहे हैं तो वो कहता है ऊर्जा का पिरामिड हम उसको कहते हैं। तो आपने ये देखा कि तीन तरह के पिरामिड हैं। अब सबसे पहले हम बात करेंगे जीव संख्या का पिरामिड, यानी नंबर ऑफ पिरामिड। तो पिरामिड ऑफ नंबर्स कैसे होगा कि नंबर के अकॉर्डिंग पिरामिड कैसे बन सकता है। तो अभी हमने जो पिछला एग्जाम्पल देखा सेम वही एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, क्योंकि ये आपको क्वेश्चन आता भी है कि पारिस्थितिकी पिरामिड क्या है, इसके कौन-कौन से प्रकार हैं। आप इसको डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन के द्वारा प्रस्तुत करिए। तो ये आप जो है, आप देखिए, चाहे आप घास आप नहीं बना सकते हैं, लेकिन आप उसकी संख्या के आधार पर भी आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो हम जैसे यदि हम जीव संख्या का पिरामिड शो कर रहे हैं तो इसमें क्या होगा, सबसे पहले हम बात करेंगे कि उत्पादकों की उत्पादक की संख्या सबसे ज़्यादा होगी, उस पर निर्भर रहने वाले प्राथमिक उपभोक्ता उनकी संख्या कम होगी, और ऊपर की बात करें द्वितीय उपभोक्ता की, उसकी संख्या कम होगी। तो धीरे-धीरे हम जब सर्वोच्च उपभोक्ता की तरफ आते हैं तो उसकी संख्या सबसे कम होती है। तो यहाँ जैसे आप एग्जाम्पल देखिए, घास है, फिर उस पर निर्भर रहने वाले खरगोश, चूहे, वो संख्या कम होगी। उन पर निर्भर रहने वाले सांप, बाज या मोर हो सकता है, वो संख्या कम हो गई। अब इन पर रहने वाले, निर्भर रहने वाले जो टॉप मोस्ट के हैं जीव, वो उनकी संख्या सबसे कम होगी। तो इस तरीके से आप देख रहे हो संख्या नीचे से लेकर ऊपर में कम होती जा रही है, तो इसको हम, हम कहते हैं जीव संख्या का पिरामिड।
अब क्या पिरामिड हमेशा सीधा ही बनेगा या उल्टा भी बन सकता है? उल्टा माने आप समझ रहे हैं, आधार ऊपर रहेगा और उसका कोना जो है वो नीचे, तो बिल्कुल बन सकता है। तो वो कौन सा उल्टा बनेगा ये हमें ध्यान देना है। तो अभी जैसे हमने में एक बात की कि घास का मैदान या वन का पारिस्थितिक तंत्र की बात करें या हम तालाब के पारिस्थितिक तंत्र की बात करें, तो इनका जो इको जो पिरामिड बनेगा वो सीधा बनेगा, यानी नीचे में जो है वो कैसा रहेगा, आधार ज़्यादा रहेगा, यानी उत्पादक ज़्यादा रहेंगे और नीचे से ऊपर जाएंगे तो उनकी संख्या कम होती जाएगी। तो तालाब में भी आपको याद है कि हमने जब पॉन्ड इकोसिस्टम की बात की थी तो नीचे जो प्रोड्यूसर्स थे वो फाइटोप्लैंक्टन से, उस पर निर्भर रहने वाले जू प्लैंकटन से, उस पर निर्भर रहने वाली छोटी-छोटी फिशेस थी और उन पर रहने वाली बड़ी फिश थी। तो संख्या क्या होती गई, कम होती गई, तो वो सीधा बनेगा। लेकिन उल्टा कौन सा बनेगा, ये कभी-कभी आपको क्वेश्चन आता है, तो आप एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझा सकते हैं। वृक्ष का पारिस्थितिक तंत्र जो है वो उल्टा बनता है, वो कैसे बनेगा? अब हम यहाँ क्या बात कर रहे हैं, संख्या की बात कर रहे हैं, तो संख्या यहाँ जब हम सीधे पिरामिड की बात कर रहे थे तो वो नीचे से ऊपर कम होते जा रही थी। अब यहाँ क्या होगा कि नीचे में कम रहेगा और ऊपर में संख्या ज़्यादा रहेगी। तो अब आप ये देखिए वृक्ष का पारिस्थितिक तंत्र, वृक्ष एक है, उस पर निर्भर रहने वाली चिड़िया यानी पक्षी वो ज़्यादा संख्या होंगे, और इन पक्षियों पर निर्भर रहने वाले पैरासाइट्स या परजीवी, तो आप देख रहे हो उनकी संख्या ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि नीचे की संख्या कम है और ऊपर जो है संख्या बढ़ती जा रही है। तो ये कैसा पिरामिड बना, उल्टा बना। तो इस तरीके से ही हमने जीव संख्या का पिरामिड पढ़ा। जीव संख्या का पिरामिड हमने देखा। अब हम जीव भार के पिरामिड की बात करते हैं। तो जीव भार का पिरामिड क्या होगा कि एक खाद्य श्रृंखला के उत्तरोत्तर पोषक स्तरों में यदि जीव भार के अनुपात को चित्र के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है तो वह पिरामिड क्या कहलाएगा, जीव भार का पिरामिड। तो इसका एग्जाम्पल हम देख लेते हैं। तो जो भी जितने भी टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है, हमने लैंड की बात की, हमने फॉरेस्ट इकोसिस्टम की बात की, तो उसको यदि हम देखें तो आप देख रहे हो कि इसका जो पिरामिड है वो कैसे बन रहा है, सीधा बन रहा है। लैंड के इकोसिस्टम की यानी ग्रासलैंड इकोसिस्टम की बात करें या फिर फॉरेस्ट के इकोसिस्टम की बात करें तो ये सीधा बन रहा है।
और यदि हम एक ट्री के भी पारिस्थितिक तंत्र की बात कर रहे थे, जैसे हमने संख्या वाले में भी देखा था, अब भार के में देखते हैं तो क्या होता है? तो भार में भी आप देख रहे हो कि ट्री का जो वेट है, जो भार है, वो क्या होगा? सबसे ज़्यादा होगा। उस पर निर्भर रहने वाले जो पक्षी हैं उनका कम होगा, और, और उन पर निर्भर रहने वाले जो परजीवी हैं, यानी चिड़िया के स्किन में जो पाए जाने वाले लाइस या बग्स हैं, उनकी संख्या तो ज़्यादा होगी लेकिन उसका वेट क्या होगा? कम होगा। तो यहाँ हम भार के अकॉर्डिंग उसके अनुपात को प्रदर्शित कर रहे हैं। तो यहाँ ट्री का जो है वो आप देख रहे होंगे सीधा बन रहा है, लेकिन संख्या में हम देख रहे थे तो वो उल्टा बन रहा था, भार में ये सीधा बनेगा। अब यहाँ पर जीव भार में यदि उल्टा बनेगा तो वो होगा पॉन्ड का इकोसिस्टम। उसको भी हम एग्जाम्पल से देख लेते हैं। आप ये एग्जाम्पल देख रहे हैं कि आपको ये उल्टा पिरामिड दिखाई दे रहा है, जिसमें सबसे नीचे में आप देख रहे हो फाइटोप्लैंक्टन। हम यहाँ भार की बात कर रहे हैं, आप याद रखिएगा भार के अकॉर्डिंग फाइटोप्लैंक्टन्स नंबर में ज़्यादा है लेकिन उनका वेट क्या है? कम है। तो वेट क्या हो गया? फाइटोप्लैंक्टन्स का कम हो गया। उसको, उस पर निर्भर रहने वाले जू प्लैंकटन हैं, उस पर निर्भर रहने वाली फिशेस हैं, स्मॉल फिशेस हैं, उनकी संख्या तो आ, कम रहेगी लेकिन उनका वेट ज़्यादा रहेगा। और फिर इन छोटी फिशेस पर डिपेंडेंट रहने वाली बड़ी फिशेस जो हैं, जो शार्क या डॉल्फिन की बात करें तो उनका वेट कितना रहता है? बहुत ज़्यादा रहता है। तो यहाँ पर हम कैसे बात कर रहे हैं? वेट वाइज बात कर रहे हैं, नीचे से ऊपर कम होते जा रहा है, तो ये पॉन्ड का इकोसिस्टम कैसे बन गया? उल्टा बन गया। तो ये कहीं कहीं आपको एग्जाम्पल्स ऐसे इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं कि जीवभार का यदि पिरामिड उल्टा बनाना है, उसके उल्टा पिरामिड के अकॉर्डिंग उसको समझाइए, तो आप ये पॉन्ड का इकोसिस्टम से समझा सकते हैं। और यदि जीव संख्या का आता है तो उसमें भी आप बता सकते हैं। अब हम एक और तीसरे पिरामिड की बात करते हैं जो कि ऊर्जा का पिरामिड है, यानी एनर्जी पिरामिड है। तो एनर्जी पिरामिड जो है ये हमेशा सीधा बनेगा। कभी एक आपको क्वेश्चन आ सकता है कि ऊर्जा का पिरामिड जो है वो कैसा बनता है, तो वो हमेशा कैसा बनेगा? अपराइट बनेगा, सीधा बनेगा। वो क्यों बनेगा इसको भी हम समझ लेते हैं। हम सभी जान रहे हैं कि जो प्रोड्यूसर होते हैं, जो उत्पादक होते हैं, वो ही क्या कर रहे हैं, सूर्य की ऊर्जा को अवशोषित करके भोजन बनाते हैं। अब आगे हम एनर्जी फ्लो में पढ़ेंगे कि जितनी भी एनर्जी, सूर्य की एनर्जी जो पृथ्वी पर पड़ रही है, कि क्या सारी एनर्जी को वो एब्जॉर्ब कर ले रहे हैं पौधे? नहीं, हम आगे देखेंगे कुछ परसेंटेज वो यूज़ करते हैं उसका। तो न तो सारी एनर्जी को पौधों के द्वारा यूज़ कर लिया जाता है और न ही पौधों के द्वारा संग्रहित की गई ऊर्जा जो है आगे के लेवल में ट्रांसफ़र होती है, यानी प्रथम, द्वितीय, तृतीय जो उपभोक्ता है उनमें ट्रांसफ़र होती है।
तो आप देख रहे हो कि धीरे-धीरे उत्तरोत्तर लेवल में देखा जाए तो ये क्या हो रही है, कमी होती जा रही है। तो इसलिए इसका जो पिरामिड बनेगा वो कैसा बनेगा, हमेशा सीधा बनेगा। तो उत्पादक सबसे नीचे, मतलब उसमें जो एनर्जी है वो सबसे ज़्यादा होगी, उसको खाने वाले प्रथम उपभोक्ता उसमें कम हो जाएगी, उसको खाने वाले द्वितीय उपभोक्ता उसमें कम हो जाएगी, उसको खाने वाले तृतीय उपभोक्ता उसमें और कम हो जाएगी। तो जितना ये लंबा चेन रहता है किसी भी खाद्य श्रृंखला का, उत्तरोत्तर जो है ऊर्जा की हास, ऊर्जा का हास होता जाता है, यानी कमी होती जाती है। तो सबसे ज़्यादा जो लेवल रहेगा वो नीचे लेवल में रहेगा। तो हमने अभी ये तीन ऊर्जा के, ऊर्जा का पिरामिड, जीव संख्या का पिरामिड, जीव भार का पिरामिड, ये तीनों पिरामिड की बात करी। अब हम एनर्जी फ्लो की बात करते हैं। ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि एनर्जी फ्लो क्या है। अभी हमने जैसे शुरुआत में अभी देख रहे थे कि एनर्जी का जो पिरामिड बनता है वो सीधा बनता है, तो ये कैसे, अच्छा इसको और 10% लॉ के हिसाब से भी या उसके अकॉर्डिंग भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो वो क्या है उसको देखते हैं। तो अब हम एनर्जी फ्लो की बात करते हैं कि एक इकोसिस्टम में एनर्जी का फ्लो किस तरीके से होता है। आप जानते हैं कि किसी भी इकोसिस्टम में जैविक घटक एक महत्वपूर्ण भाग है और किसी भी जीव का जीवित रहने के लिए क्या ज़रूरी है, ऊर्जा। तो यह ऊर्जा जो है उसके विभिन्न जो भी शरीर में गतिविधियां होती रहती हैं उन गतिविधियों को संचालित करने के लिए या कहना चाहिए जैविक क्रियाओं के संचालन के लिए ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है। और ये ऊर्जा उनको मिलती कहाँ से है? आप ये सभी जानते हैं कि ये ऊर्जा जो है भोजन से मिलती है। और यदि बेसिक सोर्स यदि पता किया जाए तो ये ऊर्जा का जो स्रोत है वो है सूर्य। तो ये ऊर्जा कहाँ से मिलेगी? सूर्य से मिलेगी। तो ये सूर्य से कैसे मिलती है, हम तक ये कैसे पहुँचती है, इसको समझना जरूरी है। और ये फ्लो कैसे हम तक पहुँच रहा है, या कहना चाहिए कि किसी भी पारितंत्र में टॉप मोस्ट लेवल तक ये जो एनर्जी है वो कैसे पहुँच रही है। तो जो सूर्य की ऊर्जा है वो रेडिएंट एनर्जी कहलाती है। इसी रेडिएंट एनर्जी को जो है हरे पौधे ग्रहण करते हैं। ग्रहण करने के बाद जो है वो रासायनिक भोज्य पदार्थों के रूप में संग्रहित कर ली जाती है और इन्हीं उत्पादकों को खाकर जो उपभोक्ता है या अपघटकों तक जो है ये ऊर्जा का स्थानांतरण होता है। तो इस तरीके से मेन सोर्स जो है सूर्य है, वहाँ से निकली ऊर्जा उत्पादक के द्वारा जो रासायनिक भोज्य पदार्थों के रूप में संचित कर ली गई और ये ऊर्जा आगे जो है उपभोक्ता और अपघटकों तक जो प्रवाहित हो रही है, इसे ही ऊर्जा का प्रवाह कहते हैं या एनर्जी फ्लो कहते हैं। तो ये एनर्जी फ्लो जो है वो दो स्टेप में होता है। पहले स्टेप की बात करते हैं तो ये है सौर ऊर्जा का संग्रहण।
यानी सौर ऊर्जा जो रेडिएंट एनर्जी है वो कैसे संग्रहित होगी और कैसे भोज्य पदार्थों में उसमें संग्रहित करेंगे। तो सूर्य की जो रेडिएंट एनर्जी है इसको ग्रीन प्लांट्स के द्वारा रासायनिक ऊर्जा या भोज्य पदार्थों के द्वारा संग्रहित कर ली जाती है। आप सभी जानते हैं कि जो सूर्य की ऊर्जा जो है वो क्लोरोफिल अवशोषित करते हैं और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि सूर्य की जो रेडिएशन है या कहना चाहिए जो उसकी लाइट एनर्जी है वो पूरी की पूरी जब पृथ्वी पर तो पड़ रही है, लेकिन पौधे उसका केवल कुछ ही प्रतिशत, कुछ में ही कहना चाहिए कि ओनली वन से टू परसेंट ही वो अवशोषित कर सकते हैं या उस ऊर्जा का जो है वो क्लोरोफिल के द्वारा अवशोषण किया जाता है। और बाकी जो ऊर्जा है यानी सूर्य की जो बाकी 99 या 98 टू 99 परसेंट जो एनर्जी है वो सब कुछ पृथ्वी को गर्म करने या अन्य वस्तुओं को गर्म करने में चला जाता है। तो इस तरीके से केवल वन से टू परसेंट ही एनर्जी जो है क्लोरोफिल के द्वारा एब्जॉर्ब होती है और वही एनर्जी जो एब्जॉर्ब की गई वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा रासायनिक बंध के रूप में, जब वो रासायनिक पदार्थ बनते हैं तो रासायनिक बंधों के रूप में संग्रहित कर ली जाती है। अब यही जो ऊर्जा जो संग्रहित हो गई है, आगे जो है वो कैसे अन्य जीवों में ट्रांसफ़र होगी। तो जो दूसरा स्टेप है वो एनर्जी का फ्लो कैसे होता है। तो एनर्जी का फ्लो जो है उसको हम आ, समझने का प्रयास करते हैं क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है पार्ट है। इसको टेन परसेंट लॉ भी कहते हैं। तो सबसे पहले हमने देखा कि उत्पादकों के द्वारा ऊर्जा ग्रहण किया गया, ऊर्जा जो ग्रहण की गई वो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा कार्बनिक पदार्थ बने। अब ये कार्बनिक पदार्थ जो है, भोज्य पदार्थ जो है वो पौधों के भाग में संचित हो गए। अब इन संचित पदार्थों को कौन खा रहा है? प्राथमिक उपभोक्ता खा रहा है। प्राथमिक उपभोक्ता के पास वो एनर्जी क्या पूरी की पूरी चली जाएगी? नहीं। तो यहाँ ये समझने वाली बात है कि जो पौधा है वो जो एनर्जी जिसके ज़रिए उसने कार्बोहाइड्रेट बनाया या कार्बनिक पदार्थ बनाए, उसमें से बहुत सारा हिस्सा तो वो अपने लिए यूज़ करता है, क्योंकि उसको भी जीवित रहना है, उसको भी ग्रोथ करना है, रेस्पिरेशन प्रोसेस है या और भी बहुत सारी वाइटल एक्टिविटीज़ हैं जो उसमें चल रही हैं, तो उसमें उसको एनर्जी लगती है। तो कहना चाहिए कि 90 परसेंट जो एनर्जी है वो उसके खुद के यूटिलाइजेशन में लग जाती है, ओनली 10 परसेंट एनर्जी जो है उसके पास सेव रहती है।
अब वो जो सेव या स्टोर्ड एनर्जी है उसको कौन खा रहा है? प्राथमिक उपभोक्ता खा रहा है। तो वो टेन परसेंट जो उसके पास ट्रांसफ़र हुई एनर्जी, उसका भी वो टेन परसेंट का नाइन्टी परसेंट वो अपने लिए वो यूज़ करता है, बाकी उसका टेन परसेंट जो है वो नेक्स्ट लेवल के लिए बच जाता है। तो आप देखेंगे कि इस तरीके से जो एनर्जी जो बच रही है वो टेन परसेंट ही ट्रांसफ़र हो रही है, नाइन्टी परसेंट जो जीव है वो अपने लिए यूज़ कर रहा है। तो यदि हम इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि मान लो दस हज़ार कैलो कैलोरी जो है उत्पादकों के द्वारा ग्रहण की गई, तो दस हज़ार का दस परसेंट होगा एक हज़ार, वो नेक्स्ट लेवल पे पहुंच गया। फिर उसका दस परसेंट हम बात करेंगे तो सौ किलो कैलोरी, अगर सौ किलो कैलोरी का दस परसेंट निकालेंगे तो दस परसेंट बचा। तो इस तरीके से जो आप देख रहे हो धीरे धीरे ऊर्जा का क्या हो रहा है, ह्रास हो रहा है, ऊर्जा की कमी होती जा रही है। तो जितना हमने पहले भी बात की थी, जितना ये चेन लंबी होगी उतना ही ऊर्जा का ह्रास जो है ज़्यादा होते जाएगा। तो इस तरीके से एनर्जी फ्लो और इस एग्जाम्पल्स के ज़रिए जो है आप इस फ्लो को आप समझा सकते हैं कि टेन परसेंट लॉ को भी आप समझा सकते हैं कि दस प्रतिशत एनर्जी ही यूज़ नेक्स्ट लेवल के लिए बच जाती है, बाकी नाइन्टी परसेंट जो है जीव जो है वो अपने वाइटल एक्टिविटीज़ में खर्च करता है। उसमें उसकी ग्रोथ हो सकती है, रेस्पिरेशन हो सकता है, हीट, आप जानते हो बॉडी से हीट भी निकलती है, तो ये सब कुछ उष्मा के रूप में, तो 90 परसेंट की जो हम बात कर रहे हैं ना, वो 90 परसेंट वो अपने लिए ही वो यूज़ करता है, बाकी 10 परसेंट जो बच गया वो रिमेनिंग 10 परसेंट ही वो आगे के लेवल में जा रहा है। अब आगे और हम बात करते हैं कि यदि ये फोर्थ लेवल तक चला गया तो 10 परसेंट के बाद जब अब घटकों की बात आएगी तो अब घटकों तक जो है वो बहुत ही कम ऊर्जा जो परसेंटेज है वो बच जाता है। तो इस तरीके से हमने इस एनर्जी फ्लो को समझा। तो पारितंत्र में हमने देखा ऊर्जा रूपांतरित होते रहती है, ऊर्जा का प्रवाह हमेशा एक दिशीय होता है। साथ ही हमने देखा कि हर एक स्तर पर ऊर्जा की कुछ ना कुछ कमी हो जा रही है और हर एक लेवल पर 10 परसेंट ही ऊर्जा स्थानांतरित हो रही है। 10 परसेंट ऊर्जा स्थानांतरण के कारण ही इसको 10 परसेंट लॉ कहते हैं। अब आपने ऊर्जा का नियम या थर्मोडायनामिक्स का जो नियम है उसमें ऊर्जा का जो नियम है वो पढ़ा होगा। वो पहला नियम क्या कहता है कि ऊर्जा का निर्माण तथा नाश नहीं होता बल्कि इसका रूपांतरण होता है। और दूसरा नियम क्या है कि ऊर्जा रूपांतरण के समय कुछ ऊर्जा अनुपयुक्त रह जाती है, जिसके कारण ऊर्जा रूपांतरण के समय ऊर्जा का धीरे-धीरे ह्रास होता है। और ये जो है थर्मोडायनामिक्स का ऊर्जा का नियम है। तो यहाँ भी हम देख रहे हैं ये ऊर्जा का नियम फॉलो हो रहा है। कैसे फॉलो हो रहा है इसको समझना है। तो जैसे हमने देखा कि ऊर्जा प्रवाह के सामने समय जो है ऊर्जा का अधिकांश भाग खर्च हो जाता है। हमने अभी बात की थी कि 90 परसेंट भाग जो है वो तो खुद अपने में ही खर्च कर ले रहा है, बात कुछ हिस्सा ही जो है वो अगले स्तर पर जाता है। अब ऊर्जा का रूपांतरण जब हो रहा है तो ऊर्जा का ह्रास हो जाता है, माने रिडक्शन हो रहा है हीट के रूप में, रेस्पिरेशन के रूप में या वाइटल एक्टिविटीज़ के रूप में। अंत में बची हुई ऊर्जा का कुछ भाग प्रकृति में स्वतंत्र हो जाता है, या तो प्रकृति में स्वतंत्र हो गया या फिर कुछ जो है अवशेष के रूप में रह जाता है। जैसे आप जानते हैं फॉसिल फ्यूल्स जो हैं वो पेट्रोलियम एंड कोल हैं, वो कैसे बनते हैं? ये जीवों के ही अवशेष हैं, तो यहाँ तो वो अवशेष के रूप में रह जाते हैं। तो इस तरीके से जो है ऊर्जा कभी नष्ट नहीं होती है। आप देख रहे हैं ऊर्जा का रूपांतरण हो रहा है, एक से दूसरे फॉर्म में हो रहा है, केवल उसका वो रूप बदल रहा है, तो नष्ट नहीं होती है और न ही इसका निर्माण होता है। तो जो ऊर्जा पहले थी वैसे ही उस फॉर्मेट में जो सन की एनर्जी थी वो कैसे प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर से कंज्यूमर एंड कंज्यूमर के बाद डी डिकम्पोजर्स एंड फिर अर्थ में, वातावरण में कैसे फ्री हो गई। तो इस तरीके से ये जो है यहाँ भी ऊर्जा का नियम जो चल रहा है वो थर्मोडायनेमिक्स के नियम के अनुसार चल रहा है। तो ये भी कभी-कभी आपको क्वेश्चन आता है कि ऊर्जा का नियम क्या है, और जो अब हमने ऊर्जा प्रवाह की बात की थी तो उसमें ये नियम कैसे लागू होता है इसको समझाइए। तो इस तरीके से क्वेश्चन आप इस तरीके से आप बता सकते हैं।